Hello everyone, this is Pooja and welcome back to my channel. हम यहाँ पर जनवरी मंथ से लेकर अक्टूबर मंथ तक के सभी Important current affairs को कैटेगरी वाइज डिस्कस कर रहे हैं। अभी तक मैंने कुछ Important पार्ट आपके साथ शेयर किए हैं। सबसे पहले जनवरी मंथ से लेकर अक्टूबर मंथ, मतलब लास्ट 10 मंथ के हमने मिलिट्री एक्सरसाइज देखे। लास्ट 10 मंथ में जो भी Important इंडेक्स पब्लिश हुए थे वो भी हमने देखा। लास्ट 10 मंथ में जो भी नए बैंकिंग इनिशिएटिव लॉन्च हुए थे वो भी हमने डिस्कस किया। और आज के पार्ट में हम डिस्कस करने वाले हैं लास्ट 10 मंथ में जनवरी से लेकर अक्टूबर मंथ तक कौन-कौन से Important Books को लॉन्च किया गया है। जब हम किसी बुक के बारे में बात करते हैं तो केवल हमें दो ही बातें याद रखनी होती हैं। पहला तो बुक का नाम और दूसरा कौन है ऑथर। इसके अलावा तीसरा क्वेश्चन कभी पूछा नहीं गया और ना ही पूछा जाता है। तो हमें केवल दो ही बातों पे फोकस करना है कि किसने लॉन्च की है बुक और ऑथर कौन है, दैट्स इट। ठीक है, आइए एक एक करके हम यहाँ पे लास्ट 10 मंथ की सभी बुक्स को डिस्कस करने वाले हैं। इसके पुराने सारे वीडियो, पहले जो सारे वीडियो मैंने डिस्कस किए हैं उसकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट अवेलेबल है, आप जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ से आपका पूरा कंप्लीट current affairs रिवाइज हो जाएगा, आपको कहीं भी भटकने की, भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इनकी PDF Pooja Jain classes application पे अवेलेबल है। एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर ये सारी पीडीएफ आपको मिल जाएंगी। तो आप इजिली उसे प्रिंट आउट भी कर सकते हैं और डायरेक्टली इनसे भी पढ़ सकते हैं। ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं विथ फर्स्ट बुक। पहली बुक का नाम है Gandhi a life in the three campaign. अब गांधी जी ने ड्यूरिंग द फ्रीडम स्ट्रगल कई सारे कैंपेन्स को रन किया था। तो Gandhi a life in the three campaigns, कौन कौन से तीन कैंपेन हैं? एक है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन, salt satyagraha and quit India movement, मतलब हमारा भारत छोड़ो आंदोलन। तो इन तीनों मूवमेंट में गांधी जी का क्या रिएक्शन था, क्या प्रतिक्रिया थी, उस पर एक बुक लॉन्च की गई है। और इस बुक के ऑथर कौन है? M J Akbar. M J Akbar आपको इस बुक के ऑथर देखने को मिलेंगे और बुक का टाइटल है Gandhi a life in three campaigns. Next, अब सुधा मूर्ति और नारायण मूर्ति जी को सभी लोग जानते हैं। यहाँ पे सुधा मूर्ति और नारायण मूर्ति जी को फाउंडर है इन्फोसिस के, और इन्फोसिस एक बहुत बड़ा आईटी जाइंट आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर अब uncommon love story, a uncommon love, इस बुक को रिसेंटली लॉन्च किया गया है। The book an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy, इस बुक को रिसेंटली रिलीज किया गया है। और इस बुक की ऑथर कौन है? चित्रा बैनर्जी। चित्रा बैनर्जी आपको इस बुक की ऑथर देखने को मिल जाएंगी। ओके जी, चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारे vice president of India Jagdeep Dhankhar, इन्होंने भी एक बुक रिलीज की है। ओके, तो vice president Jagdeep Dhankhar release the book fertilising the future, Bharat march towards fertiliser self sufficiency. मतलब भारत सेल्फ सफिशिएंट होना चाहता है फर्टिलाइजर के डायरेक्शन में, इसलिए हमारे देश में कई सारे नैनो यूरिया प्लांट्स को एस्टेब्लिश किया जा रहा है। तो fertilising the future, Bharat march towards fertiliser self sufficiency, इस बुक को रिसेंटली अनवील किया गया है, लॉन्च किया गया है by the vice president of India. ठीक है, और इस बुक के राइटर कौन है, ऑथर कौन है? तो आंसर हो जाएगा डॉक्टर मनसुख मंडाविया। डॉक्टर मनसुख मंडाविया जी की पुस्तक आपको देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट है हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने यहाँ पर एक बुक लॉन्च की है जिसका नाम है आसाम ब्रेव हार्ट लचित बरफूकन। ठीक है, बुक का नाम क्या है? आसाम ब्रेव हार्ट लचित बरफूकन। और इस बुक को लॉन्च किसने किया है? अमित शाह जी ने किया है। अच्छा, बुक के राइटर कौन है? तो अरूप कुमार दत्ता, अरूप कुमार दत्ता एंड द श्रीमंता शंकर देवा, ये आपको देखने को मिल जाएँगे ऑथर ऑफ द बुक। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट बात करेंगे, this is again very important book book. अगर कोई आप डिफेंस एग्जाम की preparation कर रहे हैं तो मुझे लगता है ये बुक आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। ठीक है, हमारे देश के twenty eight twenty eight chief of army staff कौन थे? जनरल एम एम नरवरे। और इन्होंने अपनी एक बुक लॉन्च की है जिसका नाम है फोर स्टार ऑफ डेस्टिनी। ठीक है, आप ऐसे याद रख लो, एम एम नरवरे जी 28 नंबर के आर्मी चीफ थे और स्टार लगे होते हैं ना उनके बैचेस पे, तो फोर स्टार ऑफ डेस्टिनी इनकी बुक का नाम है। ठीक है, नेक्स्ट है एक समंदर मेरे अंदर। एक समंदर मेरे अंदर बुक को लॉन्च किया गया है। किसने लॉन्च किया है? ब्रह्मोस एरोस्पेस के डिप्टी सीईओ संजीव जोशी ने। ठीक है, इसमें इन्होंने बेसिकली 75 पोएम्स का कंपाइलेशन पब्लिश किया है। डन। नेक्स्ट, अब हिमंत विश्व शर्मा, हिमंत विश्व शर्मा ने रिसेंटली फर्स्ट वॉल्यूम लॉन्च किया है पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ आसाम 1947 टू 1971, और बहुत जल्दी सेकेंड बुक भी यहाँ पे या सेकेंड वॉल्यूम भी पब्लिश किया जाएगा। तो political history of Assam 1947 to 1971 volume 1 recently किसने लॉन्च किया है? हिमंत विश्व शर्मा ने लॉन्च किया है और इसके दूसरा और तीसरा वॉल्यूम 2025 तक अनवील कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर ये जो आसाम हिस्ट्री है, इस बुक के ऑथर कौन है? तो डॉक्टर राजेन साइकिया। ठीक है, डॉक्टर राजेन साइकिया आपको इसके राइटर देखने को मिल जाएँगे। नेक्स्ट, अभी रिसेंटली हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर दुबई गए थे और दुबई जाके उन्होंने क्या किया था? दुबई जाके उन्होंने एक बुक को लॉन्च किया था जिसका नाम है बाय भारत मैटर। तो वाई भारत मैटर्स ये बुक किसकी है? External affair minister S Jaishankar ji की आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक, नेक्स्ट एक और बुक है जिसका नाम है sculpted stone mysteries of Mamallapuram. Mamallapuram को हम महाबलीपुरम के नाम से भी जानते हैं और इस बुक को रिसेंटली अनवील किया है, लॉन्च किया है, जिसके ऑथर कौन है? अश्विन प्रभु। आपको इस बुक के ऑथर देखने को मिलेंगे। रिसेंटली SSC के एग्जाम में ये बुक पूछी गई थी। ठीक है, डन। नेक्स्ट, अगली बुक के बारे में बात करेंगे, former assistant secretary general of United Nation Lakshmi Murdeshwar Puri. आप लोग ने हरदीप सिंह पुरी जी के बारे में सुना होगा। हरदीप सिंह पुरी जी की वाइफ है लक्ष्मी मुर्देश्वर पुरी, जो कि former assistant secretary general of United Nation रह चुकी हैं और इन्होंने अपनी एक बुक लॉन्च की है जिसका नाम है शॉलोइंग द सन। तो शॉलोइंग द सन इनकी बुक का नाम आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखो गोवा के जो गवर्नर है ना, उनको बुक्स लिखने का काफी शौक है। ये समय समय पे हर दो चार महीने में एक आध बुक को पब्लिश करते रहते हैं, ठीक है। हम बात कर रहे हैं गोवा के गवर्नर पी एस श्रीधरन पिल्लई के बारे में और इन्होंने अपनी टू वन टू, दो सौ बारहवें नंबर की बुक को रिसेंटली रिलीज किया है जिसका नाम क्या हो जाएगा, basic structure and republic. Basic structure and republic इसे पणजी में लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है information and broadcasting minister release book title Israel war diary. तो इजराइल वॉर डायरी किसकी बुक है? इसको लिखा है विशाल पांडे ने। अभी जो इजराइल की वॉर है वो कैसी है? बहुत विशाल है, कब से चल रही है, एक साल के ऊपर हो गया, वो वॉर खत्म ही नहीं हो रही है, इजराइल और हमास की जो युद्ध है, ठीक है। तो इजराइल वॉर डायरी ये किसकी है? विशाल पांडे की बुक आपको देखने को मिल जाएगी और अनुराग सिंह ठाकुर जी ने इस बुक को लॉन्च करने का काम किया था, ठीक। चलिए अब यहाँ पर देखेंगे F I H Odisha hockey men's world cup. तो 2023 में बहुत अच्छे तरीके से successfully F I H hockey men's world cup India ने होस्ट किया था उड़ीसा में। तो इस पर एक बुक रिसेंटली लॉन्च की गई है उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक जी के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे the conspiracy by the Gotabaya Rajapaksa. अब यहाँ पे गोताबाया राजपक्षे जो कि फॉर्मर श्रीलंकन प्रेसिडेंट रह चुके हैं, उन्होंने एलिगेशन लगाया कि चाइना जैसी बड़ी-बड़ी पावर रही है, उनका हाथ रहा है मुझे गद्दी से हटाने में। तो इन्होंने इस बुक को लॉन्च कर दिया, द कॉन्स्पिरेसी। किसकी बुक है? गोताबाया राजपक्षे की बुक है। नेक्स्ट है सिद्धार्थ राजशेखर, इनकी बुक का नाम क्या है? I can coach. I can coach इस बुक को किसने लिखा है? तो सिद्धार्थ राजशेखर ने लिखा है, ठीक है। सिद्धार्थ राजशेखर जी यहाँ पर फाउंडर हैं इंटरनेट लाइफस्टाइल हब के। नेक्स्ट, अगली बुक बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे लगता है ये बुक भी एग्जाम में आने के लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जा सकती है, नाइफ। ठीक है, नाइफ बुक किसकी है? तो नाइफ बुक है सलमान रश्दी की, ब्रिटिश अमेरिकन ऑथर है सलमान रश्दी, और उन पर जब नाइफ से अटैक किया गया था 2022 में और उनकी एक आई डैमेज हो गई थी, और उसी इंसिडेंट के बारे में इन्होंने इस बुक में मेंशन किया गया है, विच इज नाइफ। नाइफ के अलावा सलमान रश्दी की कई सारी और भी बुक्स है, जैसे कि मिडनाइट चिल्ड्रन, 1981 में मिडनाइट चिल्ड्रंस के लिए इन्हें बुकर प्राइज दिया गया था। So this is very very important, और ये बुक जो है वो कई बार एग्जाम में ऑलरेडी पूछी गई है।
चलिए नेक्स्ट है जस्ट अ मर्सनरी। अब यहाँ पर देखिएगा जो भी आरबीआई के गवर्नर होते हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उनके बीच में जनरली टेंशन हो जाती है, क्योंकि आरबीआई के जो गवर्नर है उनको मॉनेटरी पॉलिसी बनानी है, देश की फाइनेंशियल कंडीशन को स्टेबल रखना है, लेकिन समय-समय पे गवर्नमेंट जो है उनसे लोन वगैरह भी मांगती रहती है। तो जो टेंशन होती है between the RBI governor and the government of India, वो सारी बातें इस बुक में मेंशन की गई हैं, जिसका नाम है जस्ट अ मर्सनरी। और उस बुक के राइटर कौन है? तो former Reserve Bank of India governor, जिनका नाम है डुबुरी सुब्बा राव, इन्होंने इस बुक को रिसेंटली लॉन्च किया है। नेक्स्ट फिर से आ गए हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई, जो कि गोवा के गवर्नर हैं, और इन्होंने अपनी 221 नंबर की बुक को भी लॉन्च किया था, जिसका नाम है heavenly island of Goa. Heavenly island of Goa इनकी बुक का नाम है। चलिए नेक्स्ट बुक है सुल्ताना ड्रीम्स। सुल्ताना ड्रीम्स, यहाँ पर UNESCO recognise feminist Ethiopian noble Sultana dream as a part of memory of the world. तो यहाँ पे सुल्ताना ड्रीम्स जो बुक है वो बेगम रुकैया की है। बेगम रुकैया की इस बुक को यूनेस्को ने रिकॉग्नाइज किया है as a memory of the world. यहाँ पे जो टेंथ नंबर की जनरल मीटिंग हुई थी यूनेस्को की, तब इस बुक को रिकॉग्नाइज करने का काम किया है। सुल्ताना ड्रीम बुक को 1905 में लिखा गया था, जिसमें इन्होंने, अ, रुकैया, बेगम रुकैया ने अपनी इमेजिनेशन के बारे में बताया है। उन्होंने 1905 में सोचा था किस तरीके से सोलर एनर्जी का इस्तेमाल करके फ्लाइट, यू नो, हमारे एयरक्राफ्ट फ्लाई कर रहे हैं, तो ये उनका इमेजिनेशन उस समय पे था। नेक्स्ट है बिल गेट्स। तो बिल गेट्स बहुत जल्दी, मतलब फरवरी 2025 तक अपनी बुक को लॉन्च करेंगे, जिसका नाम है सोर्स कोड। तो सोर्स कोड किस का नाम, अ, किसकी बुक का नाम है? तो बिल गेट्स की बुक का नाम सोर्स कोड मिलेगा। 2025 में फरवरी मंथ में इसको लॉन्च किया जाएगा। नेक्स्ट है this is important, this is important book, a fly on the RBI wall. A fly on the RBI wall, इस बुक को लिखा है अल्पना, अल्पना खीलावाला ने, ठीक है, जिसमें इन्होंने इनसाइड स्टोरी बताई है कि कैसी यहाँ पर जर्नी रही है आरबीआई की, रिजर्व bank ऑफ इंडिया की। तो वो सारे इनसाइट्स इन्होंने इस बुक में मेंशन किए हैं, a fly on the RBI wall. Next, R Ashwin, I have the street, a Kutti cricket story. इस बुक को किसने लिखा है? आर अश्विन की बुक है। अब ऑब्वियस सी बात है, आर अश्विन एक क्रिकेटर है, उनके पास इतना समय नहीं होता कि वो पूरी बुक को खुद लिखें, तो इसके एक को ऑथर भी हैं, और को ऑथर का नाम क्या, क्या है? सिद्धार्थ मोंगा को ऑथर देखने को मिल जाएँगे। अब प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने हमारे देश के जो थर्टींथ नंबर के वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं वेंकैया नायडू, इन पर बुक को रिवील किया है। Prime Minister Narendra Modi release the three book on the life and the journey of former prime minister of, uh, former vice president of India Venkaiah Naidu. ठीक है, तीन बुक्स हैं, कौन-कौन सी हैं? Venkaiah Naidu life in service, celebrating Bharat, the mission and the message of Shri M Venkaiah Naidu as a 13 vice president of India, and Mahan Neta, Mahaneta life and journey of the M Venkaiah Naidu. ये तीन बुक्स रिसेंटली सेवेंटी फिफ्थ बर्थडे पर अनवील की गई हैं।
एम वेंकैया नायडू हमारे देश के 13 वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं 2017 से 2022 तक। ठीक है, इतनी चीजें। चलिए नेक्स्ट है Manoj Bajpayee the definitive biography. यहाँ पर मनोज बाजपेयी जी की बायोग्राफी को लिखा गया है। किसने लिखा है? पीयूष पांडे ने लिखा है। इस बुक में बताया गया है किस तरीके से एक छोटी सी जगह से आया हुआ एक ऑर्डिनरी मैन किस तरीके से छोटे-छोटे कैरेक्टर करते करते कितना बड़ा मूवी स्टार बन जाता है। तो मनोज बाजपेयी जी की बायोग्राफी का नाम क्या है? द डेफिनेटिव है और इसको लिखा किसने है? पीयूष पांडे ने लिखा है। नेक्स्ट है RSS chief Mohan Bhagwat release book on 1965 war hero Abdul Hamid. तो 1965 के वॉर हीरो अब्दुल, अब्दुल हामिद पर एक बुक को रिवील किया गया है बाय द मोहन भागवत। मोहन भागवत जी कुछ समय पहले अब्दुल हामिद के नेटिव विलेज पे विल-, अ, विजिट करने गए थे और उसमें उन्होंने इस बुक को लॉन्च किया है। और इस बुक का टाइटल क्या है? मेरे पापा परमवीर, और दूसरा बुक है भारत का मुसलमान। इन दोनों बुक को रिसेंटली रिलीज किया गया है। ठीक है, next Arunachal Pradesh governor released book on the Kargil war. Arunachal Pradesh के गवर्नर लेफ्टिनेंट के टी परनायक ने एक बुक जो कि कारगिल वॉर से इंस्पायर है उस बुक को लॉन्च किया है, जिसको लिखा किसने है? वीर चक्र awardee M V Ravindranath. M V Ravindranath ji के द्वारा इस बुक को लिखा गया है। बुक का कंप्लीट टाइटल है Kargil war the turning point. Kargil war the turning point. ठीक, next book wings to our hopes volume 1 on the president Draupadi Murmu 75 signified significant speeches. यहाँ पे जो भी द्रौपदी मुर्मू जी की 75 स्पीच रही हैं उन बुक्स, अ, उन सारी स्पीच का कंपाइलेशन इस बुक में किया गया है, जिसका नाम है wings to our hopes volume 1, जिसको recently union agriculture minister Shivraj Singh Chouhan ji ने लॉन्च किया था। ठीक है, यहाँ पर दो और बुक लॉन्च की गई हैं और इन बुक्स का टाइटल क्या है? कहानी राष्ट्रपति भवन की and Rashtrapati Bhavan heritage meets the present. इन दोनों बुक्स को भी रिलीज किया गया है। अब आशा भोसले जी की बायोग्राफी को रिलीज किया गया है, जिसका नाम है स्वर स्वामिनी आशा। यहाँ पे आशा भोसले जी की बायोग्राफी है जिसमें उनके, अ, वर्क को कंपाइल किया गया है और कोई एक ऑथर नहीं है, 90 ऑथर्स ने मिलकर इस बुक को कंपाइल किया है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि आशा भोसले जी की बायोग्राफी का नाम क्या है, तो स्वर स्वामिनी आशा आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट है टिम वॉकर्स। टिम वॉकर की बुक है जिसका नाम है the prisoner of Bhopal. The prisoner of Bhopal हम सभी लोगों को 1984 की भोपाल गैस कांड या भोपाल गैस ट्रेजेडी जरूर याद होगी, जिसमें यूनियन कार्बाइड कंपनी थी, उससे मिक मतलब मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस रिलीज हुई थी और काफी सारे लोग वहाँ पर मारे गए थे।
तो टिम वॉकर ने बुक लिखी है the prisoner of Bhopal, a noble commemorative the 40th anniversary of Bhopal gas tragedy. ठीक है, तो भोपाल गैस ट्रेजेडी पे बुक किसने लिखी है? टिम वॉकर ने लिखी है। नेक्स्ट, यूपी के सीएम जिनका नाम है योगी आदित्यनाथ, और इनका ड्रीम है कि यूपी की इकोनॉमी को 1 ट्रिलियन इकोनॉमी हमें कन्वर्ट करनी है। तो यूपी के फाइनेंस मिनिस्टर जिनका नाम है सुरेश खन्ना, इन्होंने इस बुक को रिलीज किया है, जिस बुक का टाइटल है trillion dollar economy, trillion dollar economy, Yogi government Uttar Pradesh on the move. इस बुक को रिसेंटली लखनऊ में लॉन्च किया गया है। ठीक है, इसके अलावा इसका हिंदी वर्जन भी है, ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी अब नहीं रुकेगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, और इस बुक के ऑथर कौन है? शीलवंत सिंह आपको देखने को मिल जाएँगे। यहाँ पर टारगेट है कि 2027 तक यूपी की इकोनॉमी 1 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हो जाएगी। Next, PM sign copy of doctor R Bala Subrahmanyam's book power within the leadership legacy of Narendra Modi. तो यहाँ पर एक बुक रिलीज की गई है जिसका नाम क्या है? Power within the leadership legacy of prime minister Modi. और इस बुक को लिखा किसने है? डॉक्टर आर बाला सुब्रमण्यम ने इस बुक को लिखा है। ठीक है, बाकी ये कुछ और बुक्स हैं जैसे कि I have the street R Ashwin की बुक है, हमने डिस्कस की थी। गेटवे टू द सी, इस बुक को गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र रमेश वैश्य ने, उस समय गवर्नर थे, अब तो नहीं है महाराष्ट्र के गवर्नर ये, रमेश वैश्य ने लॉन्च किया था। द एडवेंचर ऑफ एडामामा, इस बुक को यहाँ पर लॉन्च किया है किसने? आलिया भट्ट ने। India's trade policy the 1990s and the beyond, ये अरविंद पनगड़िया की बुक आपको देखने को मिलेगी। And this is very very important book, क्योंकि अरविंद पनगड़िया जी अपने आप में बहुत बड़े इंपॉर्टेंट पर्सन आपको देखने को मिल जाएँगे। नेक्स्ट है सुदीप्ता सेन गुप्ता, इन्होंने बुक लॉन्च की है ब्रेकिंग रॉक्स एंड बैरियर्स। तो सुदीप्ता सेन गुप्ता के बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ, ये पहली इंडियन वीमेन है जो कि अंटार्कटिका गई थी एक्सपेडिशन में इन 1983, और वहाँ पर एक जियोलॉजिस्ट है, एक माउंटेनियर है, तो उन्होंने अपने जो भी एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर मेंशन किए हैं, जिसका नाम है ब्रेकिंग रॉक्स एंड बैरियर। ठीक है, किसकी बुक है? सुदीप्ता सेन गुप्ता की बुक आपको देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट बात करेंगे Jamshedji Tata, a book title Jamshedji Tata powerful learning for the corporate success. तो किस तरीके से जमशेदजी टाटा ने एक छोटे से मिल से अपने बिजनेस की शुरुआत की थी और किस तरीके से उनकी कहानी दुनिया के one of the prestigious hotel Taj hotel तक पहुँच गई, तो वो पूरी इंसाइट इस बुक में मेंशन की गई है। और इस बुक के राइटर कौन है? आर गोपाल कृष्णन एंड हरीश भट्ट आपको इस बुक के राइटर देखने को मिल जाएँगे। नेक्स्ट है Piyush Goyal launch India at 100, envisioning tomorrow's economy power house. और इस बुक के ऑथर कौन है? प्रोफेसर के वी सुब्रमण्यम आपको इस बुक के ऑथर देखने को मिल जाएँगे। इस बुक में मेंशन किया गया है कि किस तरीके से इंडिया 55 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हो जाएगी इन 2047। ठीक, नेक्स्ट है सपनों की उड़ान, एक मैगजीन है ये जो कि एनसीईआरटी ने पब्लिश की है। तो union minister of education release the inaugural edition, मतलब पहला एडिशन है ई मैगजीन सपनों की उड़ान, और इसको ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त 2024 को लॉन्च किया गया था, क्योंकि ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त को हमने अपना पहला नेशनल स्पेस डे सेलिब्रेट किया था, अपना पहला नेशनल स्पेस डे भी सेलिब्रेट किया था। तो सपनों की उड़ान एक ई मैगजीन आपको देखने को मिल जाएगी जिसमें डिफरेंट आर्टिकल, पोयम और इसरो के जो भी मिशंस थे उनके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इस मैगजीन को किसने रेडी किया है? NCERT, national council of educational research and training, department of school education ने इसको रेडी करने का काम किया है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर अगली बुक के बारे में। So Amit Shah release Tarun Chugh's book Modi's governance triumph reshaping India's path to prosperity. यहाँ पर बुक का टाइटल क्या है? बुक का टाइटल है Modi's governance triumph reshaping India's path to prosperity. और इस बुक को किसने लिखा है? बीजेपी लीडर है तरुण चुग। तो तरुण चुग जो कि बीजेपी लीडर है वो इस बुक के ऑथर है और इस बुक को लॉन्च किया है अमित शाह जी ने। Next, discover a new era in energy book launch a journey from the black gold to white gold. तो यहाँ पर एक बुक है जिसका टाइटल है from oil to lithium navigating the future of energy, और इस बुक को लिखा किसने है? कुलदीप गुप्ता ने इस बुक को लिखा है। चलिए अगली बुक इंपॉर्टेंट है श्री रामा इन तमिलगम। तो तमिलनाडु और, अ, रामायण में भगवान राम की क्या कहानी रही है जो कि एसोसिएटेड है तमिलनाडु से, वो सारी बातें इस बुक में लिखी गई हैं और तमिलनाडु के गवर्नर ने इस बुक को लॉन्च किया है। अच्छा, इस बुक के राइटर कौन है? तो D K Hari and D K Hema Hari, ठीक है, D K Hari and doctor D K Hema Hari आपको इस बुक के ऑथर देखने को मिल जाएँगे। Next, union home minister Amit Shah honour Mumbai Samachar legacy with 200 not out documentary release. तो यहाँ पे 200 साल की जर्नी कंप्लीट की है एशिया के ओल्डेस्ट न्यूज़पेपर ने, और उसकी डॉक्यूमेंट्री जिसका नाम है 200 नॉट आउट, इसको रिलीज किया गया है बाय द अमित शाह। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं यहाँ पे autobiography of former union minister Sushil Kumar Shinde. ये सुशील कुमार शिंदे जी रहे हैं। सुशील कुमार शिंदे जी कई सारी बड़ी-बड़ी पॉलिटिकल पोजीशन पे रहे हैं, जैसे कि महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर रहे हैं 2003 से 2004 के बीच में। इसके अलावा गवर्नर ऑफ आंध्र प्रदेश भी रहे हैं, यूनियन होम मिनिस्टर भी रह चुके हैं सुशील कुमार शिंदे। तो इनका क्या पॉलिटिकल इतिहास रहा है, तो इन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी को लिखा है जिसका टाइटल क्या है, five decades in politics, five decades in politics. ठीक, Book on history of Kochi released. तो यहाँ पे कोची फेम एंड फेबल्स, इस बुक को रिसेंटली एक जर्नलिस्ट है जिनका नाम है एम के दास, इन्होंने इस बुक को लिखा है। हम सभी लोग जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में बात करते हैं, एंशिएंट सिविलाइजेशन के बारे में बात करते हैं, तो हम हमेशा डिस्कशन करते हैं कि कोचीन का इतिहास कितना पुराना रहा है। तो वहाँ पर मतलब इस बुक में कोचीन जो पोर्ट सिटी हुआ करती थी और आज भी है, तो उसके पूरी लेगेसी के बारे में इस बुक में मेंशन है। चलिए, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है जिनका नाम है अरुंधति रॉय। अरुंधति रॉय इसलिए इंपॉर्टेंट है हमारे लिए क्योंकि इनकी एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक है जिसका नाम है the God of small things, and the God of small things के लिए इन्हें 1997 में बुकर प्राइज भी मिल चुका है। ठीक है, the ministry of almost happiness book भी इनकी है और रिसेंटली इन्होंने एक नई बुक को लॉन्च किया है जिसका नाम है Mother Mary comes to me. This is very very important और मुझे लगता है ये किसी SSC के सेट में आपको मिलेगी। Mother Mary comes to me, ये बुक किसकी है? आंसर हो जाएगा अरुंधति रॉय की है। सितंबर 2025 में इसको लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं ब्रेन लारा के बारे में। सो ब्रेन लारा ने अपनी एक बुक लॉन्च की है, Lara the England Chronicles, a cricket legends book. तो ब्रेन लारा ने अपनी एक बुक लॉन्च की है जिस बुक का टाइटल क्या है, लारा द इंग्लैंड क्रॉनिकल्स, और इस बुक के को ऑथर कौन है? फिल वॉकर। इस बुक के को ऑथर आपको देखने को मिल जाएँगे। चलिए अब यहाँ पे किरण बेदी जी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है हमारे देश की, और किरण बेदी जी की बुक का नाम क्या है? फियरलेस गवर्नेंस, और इस बुक को रिसेंटली फ्रेंच लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया जा रहा है, इसलिए आपको ये बुक देखने को मिल जाएगी। तो पौंडीचेरी यूनिवर्सिटी में जो डिपार्टमेंट है फ्रेंच कम्युनिकेशन का, उसके एक प्रोफेसर हैं जिनका नाम है एस पनीर सेल्वम। ठीक है, तो इन्होंने इस बुक को फ्रांसीसी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने का काम किया है, और ये बुक किसकी है? आंसर हो जाएगा किरण बेदी की बुक है फियरलेस गवर्नेंस। नेक्स्ट बात करेंगे Sukhvinder Singh Sukhu release two book. Sukhvinder Singh Sukhu ने दो बुक्स को लॉन्च किया है। पहला है जलंधर पीठ का रहस्य, ठीक है, और दूसरा बुक है जिसका नाम है मुश्तरका खाता, और इन दोनों बुक के ऑथर कौन है? अजय पारासर आपको इस बुक के ऑथर देखने को मिल जाएँगे। कुछ और बुक्स लॉन्च हुई हैं जो कि आपको इस टेबल के फॉर्म में दिख रही हैं, ठीक है, आप इनको पढ़ सकते हैं और पहले भी मैंने इनको डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, जिसमें से एक बुक है the scientist entrepreneur empowering million of women. इस बुक की राइटर कौन है? डॉक्टर कल्पना शंकर आपको देखने को मिल जाएँगी। नेक्स्ट है वॉर, एक नई बुक लॉन्च हुई है। एक यहाँ पे इन्वेस्टिगेटिंग जर्नलिस्ट हैं जिनका नाम क्या है? बॉब वुड्सवर्ड, और इन्होंने अपनी एक बुक को लॉन्च किया जिसका नाम है वॉर। बुक का नाम क्या है? वॉर। आपको देखने को मिल जाएगा कि अभी जो ऑनगोइंग वॉर चल रही है उसमें बड़ी-बड़ी जो मेजर पावर है, जैसे कि ट्रंप की पावर है, पुतिन की पावर है, उनका क्या रोल है, वो सारी बातें इस बुक में मेंशन की गई हैं।
Mountain mammal of the world, so mountain mammal of the world book को रिसेंटली लॉन्च किया है एम के रंजीत सिंह ने। एम के रंजीत सिंह इस बुक के ऑथर आपको देखने को मिल जाएँगे, जो कि चेयरमैन है wild life trust of India के। बेसिकली एक गाइड बुक है ये, जिसमें माउंटेन एरिया में पाई जाने वाली डिफरेंट काइंड ऑफ स्पीसीज के बारे में इंफॉर्मेशन है। So mountain mammal of the world किसकी बुक है? एम के रंजीत सिंह की बुक आपको देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट है the golden road, how how ancient India transform the world by the William Dalrymple. अब यहाँ पे देखिएगा एक बुक है कि किस तरीके से, जैसे कि आज हम सर्जरी की बात करते हैं तो इनका कहना है कि गणेश जी, गणेश जी का जब सर कट गया था तो हाथी का सर जब उनको लगाया गया था, मतलब उतने समय से भारतीय लोग, अ, सर्जरी के बारे में जानते हैं, ऐसा इनका मानना है। और सही बात भी है कि भारत भले ही हमने पेटेंट फाइल नहीं किया, हमारे पास उतने डॉक्यूमेंटेशन उतने, अ, रिलेवेंट नहीं है, लेकिन हाँ भारत का इतिहास और लेगेसी बहुत ज्यादा पुरानी है। तो उस बुक में यही मेंशन किया गया है the golden road, how ancient India transform the world. और इस बुक को लिखा किसने है? विलियम डेलरिम्पल ने इस बुक को लिखा है। फिर है लास्ट बुक साक्षी मलिक। तो साक्षी मलिक की एक बुक पब्लिश हुई है जिसका नाम है विटनेस। ठीक है, इन्होंने बताया किस तरीके से जो इनके पार्टनर्स थे, मतलब इनके साथ जो और दूसरे रेसलर्स थे जो दिल्ली में प्रोटेस्ट कर रहे थे और उन पे पॉलिटिकल लालच आ गया, पैसों का लालच आ गया और वो प्रोटेस्ट हमारा धरा का धरा रह गया और उन्होंने गवर्नमेंट को ज्वाइन कर लिया, मतलब इलेक्शन लड़ने लगे। आप समझ पा रहे हैं कि वो किसकी तरफ इंडिकेट कर रहे हैं। ठीक है, तो बेसिकली इस बुक को उन्होंने पब्लिश किया है। साक्षी मलिक 2016 में इन्होंने समर ओलंपिक्स में इंडिया को रिप्रेजेंट किया था और 58 केजी कैटेगरी में ब्रॉन्ज मेडल भी लाकर दिया था। तो साक्षी मलिक की बुक का नाम है विटनेस और इस बुक के को ऑथर कौन है? को ऑथर मिल जाएँगे आपको जोनाथन सेल्वराज, ये आपको को ऑथर देखने को मिलेंगे। तो ये आपको 10 महीने की लास्ट 10 मंथ की सभी Important Books मैंने कवर कर दी हैं। इसका PDF Pooja Jain classes application पे अपलोड किया गया है, आप डाउनलोड करके रिवाइज भी कर सकते हैं। और मैं आपको सजेशन दूँगी, जैसे कि बीच में एक टेबल मैंने आपको दिखाई थी लाइक दिस, बुक का नाम ऑथर, बुक का नाम ऑथर, ऐसा बना लीजिए और बार-बार रिवाइज कीजिए, स्पेशली वो बुक्स जिनको हमने लिखा है कि इंपॉर्टेंट है। हालाँकि मैंने यहाँ पे इंपॉर्टेंट बुक ही कवर की है, तो आप इनको याद रखेंगे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक बटन पे क्लिक जरूर करना है और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर।